Hello viewers, welcome to another new video of technical Bhopal YouTube channel. अक्सर जब भी हम अपनी गाड़ी परचेज़ करते हैं तो उसके अंदर हमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है हेडलाइट्स के रिगार्डिंग। जब भी हम गाड़ी को ड्राइव करते हैं तो हमें ऑन रोड इतनी अच्छी विजिबिलिटी नहीं मिल पाती है जितना हम एक्सपेक्ट करते हैं अपनी कार से। तो यहाँ पर क्या होता है ना, गवर्नमेंट ने कुछ नॉर्म्स निकाले हैं। गवर्नमेंट ब्रांड्स को बोलती है कि आप इतने वॉट तक ही अपनी गाड़ी के अंदर लाइट्स दे सकते हैं। जैसे कि पचपन साठ एक नॉमिनल है जो गाड़ी के अंदर आपको लाइटिंग्स देखने को मिल जाती है पचपन साठ वॉट के अंदर। या आपको कुछ मिलता है ओसराम का बल्ब, जो ज़्यादातर गाड़ियों के अंदर आपको इसी टाइप का बल्ब देखने को मिलेगा। एंड ये 55 सेक्शन 60 है, मतलब 55 वॉट आपको लो बीम में मिलेगा और 60 वॉट आपको हाई बीम में मिलेगा। तो ये इस टाइप के आपको बल्ब देखने को मिलेंगे नॉर्मल कार्स के अंदर। हाँ, अगर आप टॉप एंड में जाते हो, जब आप टॉप एंड परचेज करते हो गाड़ी का, जैसे कि क्रेटा का आप एस एक्स ऑप्शनल देख लो, तो उनके अंदर आपको एल ई डीज़ मिलती हैं। बट वो एल ई डीज़ भी आपकी 50 वॉट के अराउंड ही रहती हैं, 55-60 वॉट के अराउंड रहती हैं। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट नॉर्म्स रहते हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि जो भी टॉप मॉडल परचेज करते हैं ना गाड़ी का, उनको एक प्रॉब्लम आती है कि गाड़ी की जो लाइट है ना, वाइट कलर की लाइट, वो इतनी ज़्यादा पावरफुल नहीं हो पाती है। वो इसी कारण से रहती है कि गवर्नमेंट के नॉर्म्स हैं एंड कंपनीज को उसको फॉलो करना रहता है, तो इतनी अच्छी विजिबिलिटी आपको नहीं मिल पाती है। बट आफ्टर मार्केट आपके पास में ढेरों चॉइस रहती हैं एल ई डीज़ की, जिसमें आप अपनी लाइटिंग को अपग्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे ब्रांड्स रखे हुए हैं, जैसे कि मोको है, ब्लॉपंक है, यहाँ पर बी आर के सीरीज़ की लाइट है, X three L E D headlight है, ये बी आर के है, ओसराम है, मैक्स लिंक है। तो बहुत सारी वैरायटी यहाँ पर रखी हुई है अपने पास में। तो आज हम इन्हीं एल ई डी के बारे में बात करने वाले हैं, ये एल ई डी लाइट्स कैसा परफॉर्म करती हैं एंड आपको कौन सी एल ई डी परचेज करना चाहिए ये पूरे मार्केट के अंदर से, वो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। क्योंकि ये जितनी भी एल ई डीज़ है ना, ये पूरे मार्केट में आपको देखने को मिलेंगी, बट इनमें से बेस्ट कौन सी है वो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो without wasting any more time, let's get into the video. देखो, सबसे पहले तो मार्केट के अंदर ना एल ई डीज़ में बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है आजकल, 110 वोट, 150 वोट, 180 वोट, बट आपको इन चीज़ों से दूर रहना है क्योंकि गवर्नमेंट के नॉर्म्स है, गवर्नमेंट के रूल्स हैं, तो आपको उनको भी फॉलो करना है। तो उसको लेकर हम आज चलने वाले हैं और उसी क्राइटेरिया में हम आपको दिखाने वाले हैं कि जिससे आपकी गाड़ी का चालान वगैरह ना हो, क्योंकि आजकल हेडलाइट्स वगैरह को भी चेक कर रही है पुलिस, तो आप चालान से बचें। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर ब्रांड की बात करते हैं। ये मोको की एलईडी है जो आपको मैक्सिमम पावर दे रही है 156 वॉट का। अब आप यहाँ पर देखेंगे ये 156 वॉट, मतलब आप समझ सकते हो कि पचपन साठ तो आपको नॉर्मली ये जो बल्ब है ना, ये वाला आ, मिलता है इसके साथ में। तो आप अपनी गाड़ी के अंदर कितना ज़्यादा मैक्सिमम में एल ई डीज़ को लेकर जा रहे हो, 156 वॉट. बट यहाँ पर आप देखो मैक्सिमम पावर यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप समझ रहे हो जब ये लाइट स्टार्ट होगी ना तो 156 वॉट तक देगी। उसके बाद में जब आप गाड़ी को ड्राइव करोगे ना तो ये जो वॉटेज है ना ये कम हो जाता है, ऑटोमेटिकली ये कम हो जाता है, तो ये ना फिर लाइट कम देता है। तो ये चीज़ आपको फेस करने को मिल सकती है जब आप ऐसी वोट की एल ई डीज़ लोगे। बिकॉज़ इनमें क्या होता है ना, एकदम से तो जब पावर आता है तो एकदम से ये ब्राइट अप हो जाती हैं, बट धीरे धीरे ना ये अपनी लो इंटेंसिटी में आ जाती हैं और कम ब्राइटनेस प्रोवाइड करती हैं। तो मैं इनको रिकमेंड नहीं करूँगा। और साथ में गवर्नमेंट के भी रूल्स के खिलाफ है 156 वॉट गवर्नमेंट में कहीं पर भी रूल्स में मेंशन नहीं है कि आप अपनी गाड़ी के अंदर यूज़ करो, तो मैं इसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। इसके बाद में आ जाते हैं ब्लॉपंक्ट की तरफ। ब्लॉपंक्ट अगर आप देखेंगे तो ये भी काफ़ी अच्छी है। इसमें आप देखेंगे यहाँ पर 6000 केल्विन लिखा हुआ है। अब ये 6000 केल्विन क्या होता है इसके बारे में भी आज की वीडियो में हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये शेड्स हैं, लाइट के शेड्स हैं। अगर आप 4000 केल्विन में आप जाते हैं तो आपको येलो रोशनी मिलेगी, 5000 में आपको थोड़ी सी येलो रोशनी मिलेगी और साथ में वाइट का भी कॉम्बिनेशन मिलेगा। 6000 केल्विन में आपको प्योर वाइट लाइट मिलेगी और जैसे जैसे आप और ज़्यादा केल्विन में जाते हैं तो आपको ब्लू टिंट देखने को मिलेगा लाइट्स के अंदर। तो 6000 केल्विन मेरे हिसाब से परफेक्ट चॉइस रहती है अगर आप वाइट एलईडीज़ अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवाना चाहते हैं तो। ये 6000 केल्विन इसीलिए लिखा होता है क्योंकि ये जो गाड़ी की लाइट है ये प्योर वाइट लाइट है। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं 110 वॉट का टोटल पावर लिखा है। अब यहाँ पर भी क्या होता है ना, 110 वॉट का टोटल पावर लिखा हुआ है, तो ये जो दो एलईडी हैं ना, इनमें ये डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, मतलब कि 55 वॉट एक जो एलईडी है वो कवर अप करेगी पावर, और यहाँ पर लिखा हुआ है ना टोटल पावर, तो आप समझ सकते हैं इनको दोनों को ना इक्विवेलेंट करके टोटल पावर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर भी एक स्कैम चलता है मार्केट के अंदर, तो आप इस चीज़ को भी ज़रूर ध्यान में रखें। इसके बाद में यहाँ पर भी आपको और सारे ब्रांड्स मिल जाते हैं, बट मैं आपको ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ। हाँ, अगर आपका लो बजट है तो आप जा सकते हैं, बट मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। इससे अच्छी लाइट्स आपको बजट के अंदर मिल जाएंगी तो आप उनमें जा सकते हैं। लाइक यहाँ पर आप देखिए ओसराम की लाइट है, एलईडी लाइट है ये, जो आपको 6000 केल्विन के अंदर मिलती है, सुपीरियर ब्राइटनेस आपको मिलती है एंड इसके अंदर आपको वन ईयर की गारंटी मिलती है ओसराम की तरफ से। कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो ये आप रिप्लेस करा सकते हैं। एंड पहले ये आती थी 25 वॉट के अंदर, बट अब आपको ये 50 वॉट के अंदर देखने को मिलती है। तो 25 वॉट बहुत ज़्यादा कम हो जाता था, रोशनी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं आती थी, बट 50 वॉट में काफ़ी अच्छी रोशनी आती है। 6000 केल्विन ये सपोर्ट करती है, लाइट डिस्ट्रीब्यूशन इसका काफ़ी कमाल का है, हीट भी इसके अंदर बहुत कम रहती है, मतलब जो एलईडीज़ आप नॉर्मली मार्केट के अंदर जाओगे ना तो बहुत ज़्यादा वो हीट देती है, बट ये बहुत ज़्यादा हीट एफिशिएंट है। जर्मन लाइटिंग है, काफ़ी अच्छी लाइट आपको मिलने वाली है। एंड पीछे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये आप देखेंगे ओसराम की एलईडी आप यूज़ करते हैं और as compare to normal lights तो आपको कितना डिफरेंस देखने को मिलता है। यहाँ पर इन्होंने पूरा कंपैरिजन दिया है, 3000 केल्विन के हेलोजन बल्ब से इसको कंपेयर किया है, तो डेफिनेटली ये काफ़ी अच्छी है और इसको भी आप परचेज़ कर सकते हो। दिए हुए नंबर्स पे आप कॉल करोगे तो आपको ये अवेलेबल हो जाएगी। न्यू जनरेशन है, अभी मार्केट के अंदर कहीं पर भी नहीं है, अमेज़न वगैरह पे भी आपको नहीं मिलेगी, तो अगर आपको चाहिए तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हो। यहाँ तो गाइस इसी के साथ में ये थी आज की वीडियो। आई होप कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपकी गाड़ी के अंदर जो भी सॉकेट रहेगा, मेजोरिटी ऑफ सॉकेट्स अवेलेबल होते हैं, तो आप डेफिनेटली आपकी कार के लिए इसको परचेस कर सकते हैं। दिए हुए नंबर्स पे आप कॉल कर लीजिए, सारी प्राइसिंग डिटेल आपको मिल जाएगी। इसी के साथ वीडियो को लाइक करें, हम इंस्टाग्राम पर फॉलो करें technicalbhopalofficial, और हम आपसे मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।